इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Atonext 40 Tablet एक ऐसी दवा है जिसका इस्तेमाल अटेंशन डेफिसिट हाइपरएक्टिविटी विकार यानी कि बच्चों में व्यवहार संबंधी विकार जिसमें एकाग्रता में कमी, हाइपरएक्टिविटी और सीखने में कठिनाई होती है, के इलाज में किया जाता है। यह ध्यान की अवधि तथा एकाग्रता में सुधार करने में और आवेगी व्यवहार को कम करने में मदद करता है। Atonext 40 Tablet खाने के साथ या बिना खाना खाए भी लिया जा सकता है। ब्लड में दवा के समान स्तर को बनाए रखने के लिए इसे प्रतिदिन एक निश्चित समय पर लेने की सलाह दी जाती है। अगर आप किसी भी खुराक को लेना भूल गए हैं तो जैसे ही आपको याद आए उसे ले लें। बेहतर महसूस होने के बावजूद भी दवा की कोई खुराक ना छोड़ें और इलाज का कोर्स पूरा खत्म करें। इस दवा का सेवन अचानक बंद नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि इससे आपके लक्षण और अधिक खराब हो सकते हैं। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में सिर दर्द, मिचली आना, उल्टी, भूख में कमी, पेट में दर्द, हृदय गति बढ़ना और हाई ब्लड प्रेशर शामिल हैं। हालांकि ये साइड इफ़ेक्ट अस्थायी होते हैं और आमतौर पर कुछ समय में अपने आप ठीक हो जाते हैं। अगर ये कम नहीं होते हैं या आपको परेशान करते हैं तो कृपया अपने डॉक्टर से परामर्श लें। इस दवा से आपको चक्कर या नींद आ सकती है, इसलिए जब तक आप यह ना जान लें कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है तब तक ड्राइव या ऐसा कोई काम न करें जिसमें मानसिक फोकस की आवश्यकता होती है। यदि आपको किडनी, हृदय, लिवर की कोई समस्या है या दौरे यानी कि एपिलेप्सी या फिट का इतिहास है तो Atonext 40 Tablet लेने से पहले अपने डॉक्टर को सूचित करें। अगर आपके मूड या व्यवहार में कोई असामान्य बदलाव होता है, आप में नए या बिगड़ते जा रहे अवसाद या आत्मघाती विचार आने के लक्षण दिखें तो अपने डॉक्टर को बताएं। यह दवा आपके ब्लड प्रेशर को बढ़ा सकती है, इसलिए इसकी नियमित रूप से निगरानी करना बेहतर होता है और अगर आपको इससे परेशानी हो रही तो अपने डॉक्टर से बात करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।